हेलो गाइज, वेलकोम बेक टो माई चैनल हम कुकिंग डेकोर, अब सब केच्छे हैं, आई होब सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ, आज आपके साथ में एक अलग सा वीडियो सहर करने वाली हूँ, यह डेकोरेशन के उपर है, कुछ डेकोरेशन का आइटम मैंने मैं उसको आपके साथ सेयर करने वाली हूँ, उसका लेंक में सारे डेस्क्रिप्शन बॉक्स में देदें भी, आप चाहे तो चेक कर सकते हैं, चलिए फिर स्टार्ट करते हैं, यह मेरा फरस्ट आइटम है, कीचन कर्पेट, इसका लुक पूरा 3D टाइप काता है, मुझे ब पसंद आया, यह आपके कीचन का बहुती क्लासी लुक देगा, यह मसालय बगरे का प्रिंट है, कीचन में ज्यादातर मसालय बगर अच्छा लगता है प्रिंट में, आप अलग कोई फ्लावर बगर अप्रेंट लगाओगे तो इतना अच्छा नहीं लगएगा, तो वह प्रिंट करता है, आप मतलब आप अपने साब से भी प्रिंट चूज कर सकते हो, लेकिन यह कार्पेट मुझे बहुत ही पसंद आया, यह पूरा 3D लूक देता है, यह लाइलोन का है, यह मेरा पहला एटम है, फ्लिप कर से, यह रहा मेरा सेकेंड आइटम यह विंडो कटन स यह रहता है, यह मुझे 800 के करीब पड़ा, यह मैंने अपने बेटे के रूम के लिए अडर किया है, ज्यादा तर बच्चों को अने वालत बगेरा पसंद रहता है, चोटे बच्चों को उनको देखने में अच्छा लगता है, इसलिए मैंने अडर किया है, यह बहुत ही थार्ड आइटाम ही कुशन, उमने फाइब पीस का कुशन अडर किया है, यह बेक सॉलिट कुशन है, यह सोपे के लिए मैंने अडर किया है, यह बेक्यूमली पेक्टा, इसको खोलते ही आई अपने सेप में आजाता है, अम देख सकते हूँ, इसे बेक्यूमली पेक्टी, यह कुशन कबर है मैंने ओडर किया है कुशन के लिए बहुत यह अच्छा लगा मुझे इसका फेबरिक मुझे बहुत पसंद आया यह सोफा कबर है ज्यादे तो फ्लावर बगर प्रिंट होई सोफा कबर आता है लेकिन मुझे वह सब कलर अच्छा नहीं लुगता सिंगल कलर का मैंने महँद ढूला तो जाकी मुझे यह हैंडलूम का मिला यह बहुत अच्छा लुप क्लासी लुक दे रहा है सोपे को उस सिंगल कलर का चाहिए था इसलिए मैंने ये कलर चोज किया और ये कुशन के साथ भी थोड़ा मेच हो रहा है ये मुझे बहुत अच्छा लगा आपको कैसा लगा फ्रेंट्स कमेंट में कमेंट दीजी थैंक्स पर वाचिंग और सब्सक्राइब फोर मोर वीडियोज